सुप्रभात बच्चों, उम्मीद है कि आप सब स्वस्थ हैं। बच्चों, आज हम आपके हिंदी पाठ्य पुस्तक से अभ्यास पाँच के कुछ महत्वपूर्ण अंश को पढ़ने जा रहे हैं। इस पाठ का नाम है हमारा तिरंगा झंडा, जिसका अध्ययन हमने पिछली कक्षा में कर लिया है। इस पाठ में हमने जाना था कि हमारे देश में 15 अगस्त और 26 जनवरी पर क्या-क्या किया जाता है। इन अवसरों पर झंडा फहराया जाता है, हमारा तिरंगा झंडा। तिरंगा झंडा हमारे देश के सम्मान का प्रतीक होता है। इसमें तीन रंग होते हैं और इन तीन ही रंगों का कुछ न कुछ विशेष अर्थ है और कुछ विशेष महत्व है। तो आज हम यह भी जाने इस अंश को पढ़ने जा रहे हैं। हमारी राष्ट्रीय पहचान के चिन्ह में हमारा राष्ट्रीय ध्वज यानी कि तिरंगा सबसे प्रमुख है। हमारा राष्ट्रीय गान जन गण मन है और राष्ट्रीय चिन्ह अशोक स्तंभ है। राष्ट्रगान यह हमारे देश का गौरव गान है, जिसे राष्ट्रीय महत्व के सभी अवसरों पर गाया जाता है। इसे रविंद्रनाथ ठाकुर ने लिखा था। इसका गान आदरपूर्वक खड़े होकर करना चाहिए, यानी कि जब भी किसी भी अवसर पर राष्ट्रीय गान गाया जाता है तो हमें खड़े हो जाना चाहिए और इसका सम्मान करना चाहिए। यहाँ पर आपका राष्ट्रीय गान दिया गया है, जिसको आप पहले ही जानते हैं, फिर भी इसे आप अच्छी तरह याद कर लीजिएगा। अब देखिए राष्ट्रीय प्रतीक या चिन्ह। वाराणसी के सारनाथ में बने अशोक स्तंभ का ऊपरी भाग हमारा राष्ट्रीय चिन्ह है, जिसमें चार सिंह यानी कि शेर पीठ से पीठ जोड़े खड़े हैं। यह प्रतीक बताता है कि हम शांति और सद्भावना के लिए वचनबद्ध हैं। राष्ट्रीय प्रतीक में दिखाई देने वाले तीन सिंह शक्ति, साहस और विश्वास के प्रतीक हैं। तो बच्चों, ये था आपके पुस्तक का एक महत्वपूर्ण अंश जिसमें हमने राष्ट्रीय चिन्ह और राष्ट्रीय गान के बारे में जाना। तो आप आज पढ़ाए गए अंश का अभ्यास कीजिए। धन्यवाद।